ट्रेडिंग में फर्स स्टेप्स है, उन स्टेप्स को सीखना जो आपको एक पॉफिटबल ट्रेडर बनने में मदद करता है टोप ट्रेडर्स ने अपने 1000 आवर से भी जादा एक ट्रेडिंग प्लान को विक्षित करने और इंप्लिमेंट करने में बिताया है स्टार्टिंग में इनके लिए भी यह रूल्स हैं जो उने लागातार प्राक्टिस करने पड़ते हैं कई सालों के बाद यह एक आधित में कंवर्ट हो जाता है अपने इसी हैबिट के वज़ा से टोप ट्रेडर्स अपने सक्सेस की और आगे बढ़ते हैं अगर आप ट्रेडिंग में बिगनर हैं सक्सेसफुल ट्रेडर्स के हैबिट को अपना कर आप भी अपने सक्सेस की और कदम बढ़ा सकते हैं इस बुक में आप टोप सक्सेसफुल ट्रेडर्स के 39 हैबिट को जानेंगे तो आएए स्टार्ट करते हैं बुक समरी को जिसका नाम है Trading Habits 39 of the world's most powerful stock market rules लेखक Steve Burns and Holy Burns इनका बुक लिखने का मकसद है नियू ट्रेडर्स को ट्रेडिंग प्लान का इंपोर्टनेंस बताना अगर आप अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरण सब्सक्राइब करें टाकि ट्रेडिंग, सल्फ इंप्रूब्मेंट और इन्वेस्टिंग से रिलेटेड और आगे भी आपको इसी तरह मिलते रहें और आप अपने सक्सेस को इंजोए करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं 39 रूल्स को तीन ग्रूप में डिवाइड किया गया है 1-15 फांडेशन रूल्स है 16-27 माइंड ओवर इमोशन रूल्स है और 28-39 प्रॉफिटेबिलिटी कीज है रूल 1 एक विनिंग ट्रेडिंग सिस्टम छोटे लोस या फिर बड़े प्रॉफिट में से कोई एक रिजल्ट देने के लिए डिजाइन हो अगर आप 1-1 रिसक रिवाड रिशिव लेते हैं आपका प्रॉफिट बनाने का विनिंग रेट 50% से ज़्यादा होने चाहिए जितना बड़ा amount आप profit बनाते हैं उतना कम टाइम आपको profit बुक करने की अवश्रक्ता होती है रूल नमबर टू आपका trading system quantifiable fact पर बना होना चाहिए ना कि अपने opinion पर new traders अपने feelings के अधार पर trade लेते हैं बट professional trader fact पर trade लेते हैं एक professional trader price pattern, indicator, trend line और price action के अधार पर trade लेता है trade में entry लेने के लिए आपके पास एक specific reason होना चाहिए जो आपके favor में हो जो आपके time frame में best risk reward ratio के साथ profit बनाने के chances को बढ़ा देता हो बिना signal के आप trade में randomly ही entry लेते हैं आपका belief और prediction trading system के signal नहीं होते हैं rule number three trading system low risk high reward और high probability setup हो आपका reward दो से तीन गुना जादा होना चाहिए आपका risk capital से इस system में आप बहुत कम time profit बुक करते हैं बट profit amount बहुत जादा होने के कारण आप लंबे समय तक trading में बने रहा सकते हैं stop loss trail करके अपने profit को maximize कर सकते हैं और एक specific reason के साथ trade से exit करें rule number four different time frame में trend भी different होता है stock market में सबसे अच्य तरीका profit बनाने का अपने time frame में trend को capture करना है investor long term में आप trend को capture करने का कौसिस करते हैं जबकि day trader market खुलने और बंध होने के बीच में trend को capture करने की कौसिस करते हैं अलग-अलग system एक particular time frame में trend के volatility और velocity के आधार पर काम करता है for example day traders के लिए volatility सबसे ज़्यादा माइने रखता है कोई भी time frame में trading system rules का set होता है जिससे trend काप्चर करने का probability हाई रहता है rule number 5 long term trend को capture करने के लिए सबसे पहले weekly price chart को देखें फिर daily और hour को long term trend direction में trade करने पर आपका probability भी बढ़ जाता है rule number 6 support and resistance level को जितना ज्यादा test किया जाता है उतना ही ज्यादा chances रहता है इसके break होने का old resistance new support बन जाता है और old support new resistance rule number 7 moving average trend को quantify करता है और entry, trailing stop loss और exit के लिए signal create करता है rule number 8 bull market के पास कोई भी long term resistance नहीं होता और नहीं bear market के पास long term support rule number 9 market gaps जितने बड़े होते हैं, trend के continuation में रहने के chances भी बढ़ जाते हैं rule number 10 market में last hour trade के strength को बताता है smart money अपने activity last hour में ही करते हैं और अपने position को अपने favor में बनाए रखते हैं अगर market consecutive strong close हो और uptrend continue रहे rule number 11 200 day simple moving average के उप पर bulls uptrend बनाते हैं और इसके नीचे downtrend distribution, bear market, crashes और bankruptcies होती है rule number 12 trading में strong edge develop करने का best तरीका है study करना, test करना, trade करना और master करना specific चीज में stock, trading system, chart pattern, setup और specific market में expert को बीट कर पाना बहुत मुश्किल है rule number 13 यह समझने वाली बात है कि trend कभी भी एक stride line में up या down नहीं होता है market जिग जैक पात पर back and forth move करता है जिस से new high या new low बनता है इस तरह reversal दीरे दीरे बनता है market के first sap deep में हमेशा bias मिलते हैं और first sap rise में हमेशा sellers मिलते हैं rule number 14 difficult चीजों को लागातार करना successful trading है जो आपका second nature बन जाता है losing trade लेना बहुत easy है but great risk reward ratio के साथ entry लेना difficult होता है इसका main reason market में डर होता है rule number 15 best trade जिसमें आपके entry signal parameter में fit हो और stop loss ऐसे price level पर हो जो असानी से hit ना हो जब तक कि आपका target hit नहीं होता है best trade जिसमें आप risk और return potential को accept करते हैं best trade जिसमें market तुरण आपके favor में move करें क्योंकि आपने right moment पर entry लिया है rule number 16 hope अपने personal goal setting के लिए great tool है but trading decision लेने के लिए terrible guide है hope stock market में एक dangerous emotion है small amount को big amount में बनाने का hope में लोग position size को increase कर देते हैं और initial stop loss को ignore करके big losses को भी allow कर देते हैं rule number 17 अगर बहुत से लोग सोचने लगे कि trend continue रहेगा या फिर अभी reverse लेने वाला है तो आपको सावधान होने की जरूरत है आप अपने best signal के साथ ही trade लें क्योंकि एक trend में winning traders अपने profit को look करने के लिए exit strategy को prepare करते हैं जबकि unprofitable trader trend को capture करने के लिए entry लेने की कोशिस करते हैं unexpected things regularly होते रहता है growth stocks में rule number 18 अपने valuable asset time और mental capital के lows को limit करने के लिए initial stock lows का use करें अगर आप कुछ amount होते हैं तो आप trading में वापस आ सकते हैं लेकिन अगर आप mentally confident ना हो तो आपके लिए trading में वापस आना बहुत ज्यादा difficult हो जाता है अपने छोटे lows को बड़े lows में convert करना financially और emotionally expensive होता है rule number 19 आपको एक particular position size trade करना है जो आपको mentally और emotionally neutral रखे mentally और emotionally unbalance होने से आप trading plan को follow नहीं कर पाएंगे rule number 20 अपने trading system पर focus करें और entry, exit और position size के लिए process को follow करें ना कि पैसे जो आप बनाएंगे या फिर lows करेंगे trading decision price action पर आधारित होने चाहिए ना कि पैसे की जरूरत पर stop low price level पर आधारित हो जहां पर आपका trading system गलत साबित होता है ना कि ऐसे जगह जहां पर आप एक particular amount को खोने के लिए तयार है और ना ही किसी random place पर profit target support या resistance price के technical level पर set होने चाहिए ना कि आपके अपने profit target पर rule number 21 जब तक एक signal नहीं मिले तब तक कुछ ना करने का ability एक powerful और profitable habit होता है self control, patience and impulse control आपके time, पैसा और mental piece को save करता है कभी-कभी traders बिना किसी entry signal के बोर होने के कारण trade में entry कर लेते हैं जो money loss का कारण बन जाता है एक trade में entry लेने का motivation सिर्फ अच्छा risk reward ratio और success के probability के साथ signal होना चाहिए आपको एक right moment का wait करना है rule number 22, market के current trend के direction में trade करें ना कि अपने market prediction के आदार पर predictive technical analysis और reactive technical analysis में बहुत बड़ा difference है predicting technical analysis में आप price future में कहा जाएगा इसका prediction करते हैं और इसी belief पर trade भी लेते हैं जबकि reactive technical analysis में आप trade के beginning के signal मिलने के बाद ही आप trade लेते हैं rule number 23, आपको trading के दावरान capital का maximum drawdown को याद रखना है जो आपको mentally और emotionally disturbed नहीं करें और trading system को position size और risk exposure के साथ इस तरीके से design करें कि आपका breaking point कभी नहीं पहुँचे एक trader को पहले से decide करना होता है कितना percent capital loss होने से हुआ trading से quit करेगा traders को अपने returns के लिए कुछ parameter set करने होते हैं trading से पहले for example trading से 20% annual return पाने के लिए उसे maximum drawdown 5% रखना है जितना ज़्यादा percent में आप return प्राप्त करना चाहते हैं उतना ही risk amount भी बढ़ते जाता है आपका trading system का winning percentage इतना high होना चाहिए कि अगर आप एक row में M लगाता losses करते हो फिर भी आपका trading account का 5% से ज़्यादा loss नहीं हो rule number 24 market के trend को capture करने का कोशिस करें इसके accumulation या distribution के direction में trade करें यह आपको less disciplined market participant के respect में edge provide करेगा emotions और egos worst trading signal है rule number 25 एक trader तभी successful हो सकता है जब वह एक trader के रूप में खुद पर और एक winning strategy के रूप में trading setup पर विश्वास करता हो और पूरे trading के दावरान discipline में रहे आप अपने उपर और ट्रेडिंग setup पर तभी स्वास करेंगे जब आप ने खुद होमवर किया हो होमवर के दावरान trading setup के साथ risk, edge और self control जैसे चीज़ों को आपको handle करना है rule number 26 crisis equal to opportunity great value investor अपने best margin of safety के लिए market crisis के दावरान great fundamental valuation वाले stocks को खरीद लेते हैं इन stocks की कीमत में गिरावट fundamental values के वज़ा से नहीं बलकि crisis के lows के डर्स से गिरता है crisis के दावरान जब तक signal नहीं मिलता तब तक आपको buying या selling नहीं करना है rule number 27 market में negative and positive news दोनों होते हैं बट news एक signal नहीं है news को अगर trading setup के साथ combine करते हैं तो आप confident हो जाएंगे trend में बने रहने के लिए क्योंकि participant market के trend के साथ बने हुए है rule number 28 manage losses and maximize profits आपके सभी trade तरिप 4 results दें small win, small loss, big win और break even big loss के result को avoid करना है big loss को रोकने के लिए stop loss का use करें और profit को maximize करने के लिए trailing stop loss rule number 29 अगर आपको long term में trade में बने रहना है तो आपका money management system अच्छा होना चाहिए आपका money management decide करता है कि आप एक रो में लगातार कितने losses को सह सकते हैं ताकि आप अंतिम trade तक trading में बने रहें एक trader success हो सकता है अगर trading setup में इन दोनों में से कोई एक भी हो तो first low winning percentage के साथ low loss और big win second high winning percentage के साथ small loss और small win rule number 30 risk management में discipline और market behavior में flexible रहें price action trading में आपको open mind होने की जरुरत है और market में जो कुछ भी हो रहा है उसको adjust करने के लिए आपको flexible रहना है risk management एक strict discipline है जो आप plan करते हैं करने के लिए for example अगर आपका stop loss hit हो जाता है तो आपको बिना किसी hesitation के trade से exit होना है rule number 31 risk reward parameter और entry के quality के हिसाब से अलग अलग position size decide करें आप अपने best setup पर maximum position size का risk ले सकते हैं और बहुत कम probability वाले setup में कम position size लें rule number 32 पर trade कभी भी अपने trading capital का 1% से ज्यादा loss नहीं करें अगर आपका trading account 100,000 dollar है जिसका 1% 1000 dollar है अगर आप apple के per share trade पर 2 dollar का risk लेते हैं तो आपको सिर्फ 500 share ही लेने हैं 500 share पर आप maximum 1,000 dollar ही loss करेंगे rule number 33 सबसे पहले stop loss के level को decide करें जो आपको बताती है कि अगर आप wrong हो तो आप कितना loss कर सकते हैं इसके बाद ही price level को देखते हुए position size को decide करें rule number 34 अपने worst day पर कभी भी trading capital का 3% से ज्यादा loss नहीं करें अगर आप पर trade 1% risk का trade लेते हैं अपने capital का तो कभी भी 3 से ज्यादा एक साथ trade नहीं लें अगर आप wrong हैं तो आप बस 3% loss करेंगे अभी भी आपके पास market trend को capture करने के लिए opportunity है rule number 35 जब आपका trading खराब चल रहा हो तो आप अपने position size को कम करें और जब अच्छा चल रहा हो तो आप अपने position size को maximum कर सकते हैं market environment change होता है from volatile से non-volatile में आप trend से downtrend में और इसी तरह trend से range bond में market condition के हिसाब से risk exposure और position size को adjust करें rule number 36 कभी भी अपने losing trade को average down नहीं करें जो already wrong prove हो चुका है एक losing trade पर capital add करना means trend के against fight करना है अगर आप wrong है तो accept करें rule number 37 अगर आपको अपने trade में sizeable profit चल रहा हो तो कभी भी इस profit को loss में convert होने नहीं दें आप एक अच्छा कासा profit के साथ exit कर सकते हैं या फिर trailing stop loss का use करते हुए अपने profit को look कर सकते हैं rule number 38 volatility spikes के कारण बढ़ते हुए risk को देखते हुए position size को adjust करें और instability के nature को समझें last 10 दिनों के index या stock के trading range को देखते हुए position size को decide करें बिना किसी बड़े loss के साथ आप trading range में 50% increase को अराम से handle कर पाएं worst case scenario के लिए position size को decide करें rule number 39 आपका stop loss range के noise से बाहर हो ताकि जब भी आप wrong हो तभी market से बाहर हो जाएं अपने stop loss को ऐसे price level पर set करें जहां stop loss हिट होने का probability बहुत कम हो अगर आप price action trading secret या फिर breakout trading के audiobook समरी सुनना चाते हैं तो link description में है I hope आपको इस समरी से बहुत कुछ useful जानकारी मिला और इस तरह की जानकारी आगर प्राप्त करने के लिए चैनल को subscribe करें झाल